Morning student. Today we are going to start exercise 7.3 which is about the subtraction and addition of algebraic expressions as we are already familiar with uh, with subtraction and addition. That only like terms can be add and subtract. It means कि जब आप कोई भी चीज प्लस या माइनस करते हैं जैसे कि मान लीजिए बेटा आप रुपीस और पैसे हैं और अगर मान लीजिए आपको इनको ऐड करना है तो आप पैसे से पैसे को ऐड करेंगे और रुपीस को रुपीस से ऐड करेंगे। तो इस तरह से इसकी कोई हम लाइक टर्म्स कहते हैं। तो that only like term can be add okay ये ध्यान रखना है आपको। Now start the question number one add the following add the following में टू मेथड यहाँ पर हम कंसिडर करते हैं। एक तो हॉरिजेंटल मेथड होता है और एक कॉलम वाइज मेथड होता है। तो ये सबसे पहले हम आज हॉरिजेंटल मेथड को यहाँ पर समझने जा रहे हैं। क्वेश्चन है five y square comma minus nine y square comma three y square. आपको ये अलग अलग टर्म दी हुई है, पर इन टर्म को अगर आप ध्यान देखें तो हमने अभी Exercise 7.2 में ऑलरेडी पढ़ा है कि लाइक टर्म होती है। तो लाइक टर्म के लिए देखिए सभी की पावर इक्वल होना चाहिए। तो देखिए इक्वल है ना, so these are like terms okay. अब इन सबको आपको क्या करना है, ऐड करना है। तो यह माइनस है इसलिए मैंने यहाँ ब्रैकेट में से बंद किया है और देखिए ये मैंने ऐड किया है। अब ऐड करने के लिए ब्रैकेट आपको ओपन करना होगा। यहाँ पर वही इंटीजर का यहाँ पर आपको रूल फॉलो करना है, then इसलिए यहाँ माइनस होगा। अब आप क्या करेंगे, पहले जो प्लस वाली टर्म्स है उनको आप एक साथ लेंगे और माइनस वाली टर्म्स को साइड में रखेंगे, जैसा कि हम सिंप्लीफाई में क्या करते थे अगर आपको याद हो। सेम वही मेथड है बेटा, इसमें कंफ्यूज होने की जरूरत आपको नहीं है। अब इन दोनों को आपने प्लस किया, माइनस नाइन वाई को एट वाई में से माइनस किया, यहाँ वाई स्क्वायर आया। क्यों आया? क्योंकि देखिए नाइन वाई में से एट वाई स्क्वायर को जब आपने माइनस किया तो माइनस वाई स्क्वायर आया। ये माइनस क्यों आया? क्योंकि हमने इंटीजर में पढ़ा था जिस बिग डिजिट के साथ जो नंबर होता है वही साइन आपके माइनस आंसर में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है seven x five y two. देखिए अब ये क्या लाइक है? No, these are unlike terms, so we can add only, है ना। यहाँ ओनली एड का साइन लगाएँगे हम, इनको पर हम ऐड नहीं कर सकते, ये ध्यान रखना है। इसीलिए मैंने आपको ये क्वेश्चन लिया है ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो।
ठीक है, इसलिए आंसर होगा seven x plus five y plus two. Next question है क्वेश्चन टू एट। एट में देखिए बेटा आपको ये टर्म्स अलग अलग दी हुई है, ठीक है। देखिए five x minus two y plus five z comma three x plus five y minus seven z comma minus x minus y plus z. अब देखिए यहाँ पर ये तीन तीन टर्म्स हैं, तो ये कौन सी होगी, ट्राइनोमियल हो गई ना। तो ये तीन ट्राइनोमियल को आपको आपस में जैसे आप नंबर लिखते थे ना वैसे ही होगा। X के नीचे x की वैल्यू मतलब नंबर्स लिखेंगे, y के नीचे y लिखेंगे और z के नीचे z लिखेंगे। देखिए मैंने ये अब कॉलम मेथड में मैं आपको समझाने जा रही हूँ। तो we can write the expression so that the like terms are in the column show as shown. Okay, जैसा कि मैं यहाँ आपको दिखा रही हूँ वैसे लाइक टर्म्स को एक के नीचे एक आप कॉलम वाइज लिखेंगे। जैसा माइनस है आपको अभी वही लिखना है। अब इसमें देखिए, अब आप क्या करेंगे, यहाँ अब आप प्लस प्लस को अलग तो कर नहीं सकते, तो आपको जैसे आप माइंड में प्लस करते थे सिंपल, जैसे से सिक्स फाइव टू, तो आप क्या करते थे, पहले इस टू को प्लस करते थे, then फिर इसको प्लस करते थे, ठीक उसी तरह इसमें इसमें करेंगे। पहले आप प्लस वाली जो है इनको प्लस करेंगे, तो ये कितना हो गया सिक्स जेड, सिक्स जेड में से सेवन जेड को माइनस किया तो माइनस जेड, ये क्यों आया, यहाँ पर वही आपका इंटीजर्स वाला रूल कि बिग डिजिट आपकी माइनस की है इसलिए माइनस साइन होगा। नेक्स्ट में आते हैं हम, देखिए माइनस माइनस को पहले आप प्लस कर लेंगे तो कितना हो गया थ्री वाई, थ्री वाई में से फाइव को आपने माइनस किया तो क्या आया टू वाई। प्लस का क्यों आएगा, क्योंकि फाइव वाई बिग डिजिट है, ठीक है बेटा। इसके बाद नेक्स्ट फाइव और थ्री एक्स को, दोनों को फाइव एक्स और थ्री एक्स को पहले प्लस किया तो यह आया आपका एट एक्स, एट एक्स में से माइनस एक्स को माइनस किया तो आंसर आया सेवन एक्स। इस तरह से आप वही मेथड है, मैं फिर बोल रही हूँ कंफ्यूज नहीं होना। सेम कॉलम में आपको लाइक टर्म्स को कॉलम में आपको एक के नीचे एक उन्हें रखना है, ठीक है। नेक्स्ट है four x y minus two y z plus seven z x comma minus three x y plus five y z minus eight z x comma minus six x y minus two z x. इस तरह से देखिए आप ये तीन, ये दो दो आपको ट्राइनोमियल है बट ये बायोमियल है, तो कंफ्यूज नहीं होना। आपको जैसे मैंने कॉलम में आपको रखा है आप वैसे रखते जाएंगे। जो आपकी टर्म्स नहीं है वहां पर आप उसे ब्लैंक छोड़ देंगे। जैसा कि देखो मैंने करके दिखाया आपको। तो फोर एक्स वाई का, तो एक्स वाई का टर्म्स यहाँ आ गया, वाई जेड की यहाँ आ गई एंड आपका जेड एक्स का टर्म यहाँ आ गया। यहाँ कुछ नहीं था क्योंकि एक आपको बाइनोमियल थी ना, तो मैंने देखिए ये ब्लैंक छोड़ दिया है। ठीक है, आप अपने राइट हैंड साइड से स्टार्ट करेंगे। जेड एक्स आपने लिखा, जेड एक्स लिखने से पहले आप माइनस माइनस को प्लस करेंगे तो ये हो गया आपका टेन जेड एक्स। टेन में से सेवन माइनस किया तो माइनस थ्री जेड एक्स। अब माइनस क्यों आया? क्योंकि टेन आपका बिग डिजिट था जो कि माइनस की डिजिट है। इसी तरह से यहाँ पर ओनली टू, टू डिजिट है तो फाइव में से टू को माइनस किया तो प्लस थ्री वाई जेड। अब यहाँ पर आपने क्या करना है, पहले माइनस माइनस को प्लस करना है, जैसा कि आप इंटीजर में करते। तो सिक्स और थ्री कितना हो गया, नाइन। नाइन एक्स वाई में से आप फोर माइनस करेंगे तो five x y, but minus यहाँ जरूर लगाना, ये नहीं भूलना है, नहीं तो मार्क्स आपके कट जाएंगे। ठीक है बेटा।